X की घात चार प्लस चार का गुणनखंड ज्ञात कीजिए। यहाँ पे दिया गया है x की घात चार प्लस चार, इसी का हमें गुणनखंड करना है। तो चलिए इसे लिखते हैं, x की घात चार प्लस चार। इसे हल करने के लिए हमें इसे पूर्ण वर्ग बनाना होगा। अब जैसे पहला वाला जो पद है इसका वर्गमूल लेंगे तो x स्क्वायर हो जाएगा और फिर इसका स्क्वायर कर दें तो वही चीज लिखा हुआ है, प्लस चार का वर्गमूल लेंगे तो आएगा दो और फिर इसका स्क्वायर कर दें तो वही चीज लिखा हुआ है। X की घात चार को हम एक्स स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकते हैं, प्लस चार को हम दो का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, ये अगर एक्स स्क्वायर को हम ए मान लें तो ए का स्क्वायर प्लस अगर दो को बी मान लें तो बी का स्क्वायर, तो ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर। अगर यहाँ पे प्लस टू ए बी होता तो ये पूर्ण वर्ग बन गया होता। तो हम अपनी तरफ से यहाँ पे बढ़ा लेते हैं, प्लस टू ए कितना है, ए है आपका एक्स स्क्वायर गुणे बी है आपका दो। तो इतना चीज प्रश्न में नहीं दिया गया था, इसे हमने अपनी तरफ से बढ़ा लिया है। अब क्या करेंगे, जो हमने बढ़ाया है उसे घटा लें तो इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो हम यहाँ पे दो गुणे एक्स स्क्वायर गुणे दो, हमने इसको घटा दिया, पहले जोड़ा फिर उतने को घटा दिया तो वही चीज लिखा हुआ है। अब यहाँ हमने इसको जोड़ा क्यों था, देखिएगा ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, ये पूर्ण वर्ग बन गया। अब इतना बराबर हम लिख सकते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे है ए है आपका x square, A plus B कितना है दो, इसका स्क्वायर, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, और ये चीज आपका बच गया। तो ये कितना है दो दूना चार एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स स्क्वायर। अब पुनः यहाँ पे देखिए, हम इसका वर्गमूल ले लें तो फिर से यहाँ पे एक सर्वसमिका आपको प्राप्त हो जाएगी, एक्स स्क्वायर प्लस दो इसका स्क्वायर माइनस चार का वर्गमूल दो हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का एक्स, पुनः इसका वर्ग कर दें तो वही चीज लिखा हुआ है, चार एक्स स्क्वायर होगा। अब इस पूरे को ए मानिए, एक्स स्क्वायर प्लस दो को ए मानिए और दो एक्स को बी मानिए, तो यहाँ पे देखिए एक सर्वसमिका आपको दिख रहा होगा, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर बराबर क्या होता है, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर बराबर होता है एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी। तो यहाँ पे आपका ए कितना है, ये पूरा आपका ए है। चलिए यहाँ पे बराबर लगाते रहना है आपको।
तो a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर बराबर एक ब्रैकेट में a plus B, तो ये है आपका a plus B plus B, ये है आपका b। तो a plus B एक ब्रैकेट में हो गया और दूसरे में a minus B, तो a लिखेंगे, a है आपका इतना, ये आपका है a minus b, b है आपका दो एक्स। तो ये आपका गुणनखंड है। तो x की घात चार प्लस चार का जो गुणनखंड होगा ये होगा। मैं आशा करता हूं कि आप अच्छी तरह से इसे समझ गए होंगे। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। कहते हैं जय हिंद, जय भारत।